नमस्कार मंजला फातिमा सुरागिलान नियूस के स्पेशल बुलिटिन में आपका स्वागत करती हूँ आज की मुख्य खबरे इस प्रकार रामनागर में उत्रखन गोर्ट की सचिवने डिल इदी परिक्षा को लेकर की बैठक 25 मई को होगी परिक्षा श्रीहेमकुन साहिब धाम की यात्रा शुरू गवर्नर और मुख्यमंत्री ने हरी जंडी दिखा कर पहले जथे को किया रवना जिमकॉबिट पार्क सहित राज्ये के सभी राश्यपार को और चुडियागरों में 12 साल तक के बच्चों की अंट्री प्री अल्मोडा में छात्रों से यौन उत्पिरन का आरूपी शिक्षक दिरफ्तार हलद्वानी में दिव्यांगों को कृतिम हाथ देगा नया आत्मविश्वास 12 जून को लगेगा शिविद अब खबरे विस्तार से उत्राखन में चार धाम यात्रा के बाद पाच्वे धाम के रूप में विख्यात श्रीहेंकुन साहिब धाम की यात्रा शुरू हो गई है रिशिकेश में गुर्द्वारा श्रीहेम कुन साहिब परिसर से मुक्य अतित्री उत्राखन के गवर्नर गुर्मीट सिंग और मुक्य मंत्री पुषकर सिंग धामी ने पहले जद्थे को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया इस दोरान मुक्य मंत्री ने दावा किया की चार धाम और श्रीहेम कुन साहिब की यात्रा पर आने वाले सभी श्रद्धालू की सुविधा और व्यवस्ता का सरकार पुरा ख्याल रखेगी शुद्धालू के वल यात्रा मार्ट पर जाने से पहले अपने पंजी करण और दर्शनों के लिए स्लोट बुक करने पर ध्यान गए समवाद दाता दीपग नारंग की रिपोर्ट पहुती बड़ा दिन है आज रिशिकेश से गुर्द्वरा साब से जो यात्री हैं शुरदालों हैं जो पहला जथा है वो हेमकुन साब जा रहा है यह हम सब के लिए पूरे उत्रखन के लिए बहुत सौभागया का दिन है बहुत हर्ष और उलास का दिन है कि पहले यात्री जो हैं वो यहां से जा रहे हैं देखिए अभी चारधम की यात्रा चल रही है यह प्रभू का शिवजी का सबसे बड़ा आशुवात है और आज से जो यात्री चलेंगे यह 22 तरीक से हेमकुन साब में जाएंगे और हेमकुन साब का जो तब भूमी है तपस्या का जो चिन है वहां से जो आस्ता आती है वो पूरे देश के लिए बहुत अलग है मैं तो कहूँगा कि हम अत्यांत खुश हैं हर एक उत्तरखंडी पहुत ही खुश है कि हमारे घर में यात्री आए है सुब दिन है आज से यात्रा हेमकुन साफ के लिए प्रारम हो रही है और उस जट्थे को हम लोग यहाँ पर रवाना भी कर रहे है और आज बड़ा सुब दिन है और मैं सभी से कहूँगा अब तो यात्री लोग जा रहे है जो स्वस्त हैं उनी को यात्रा में जाना है और सबसे अमरोद भी हमने किया है और मारे देश के प्रदानमंत्री जी मोधी जी में आगे निकटभ वहुच से मेर वहां के लिए और की जब्डी से जल्दी ओ काम होगा अबी लोग वहाँ पर अपने अपनी यात्रा कर रहे हैं, वह यात्रा बाई रोड हो रही है, सड़क से हो रही है, पैदल हो रही है, आने वाले समय में यात्रा जो है, रोगबे के मात्यम से भी हो पाएगी, सभी को सुप्राम ना है, यात्री आ रहे हैं लेकिन लेकिन लेश समुफित परबंद हो सकते हैं, वो हम लोग कर रहे हैं. देखे, जो हमारी आज की रिश्टेशन है, वो तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमने क्या किया है, कि आप डेर हो चुकी थी. और जथे कोई श्रीनेगर रुखना पड़ेगा, श्रीनेगर अलड़ी यातरी रुखा हुए, तो हमने संकेतिक तोर पे डाइक सो आदमी को बेजा है, वाकी कल सुभए यहां से रवाना होंगे, और आज का प्रोग्राम में मानिये, गवर्नर साह, मानिये मुक्वंत्री जी, मंत्री जी, सारे पोँचे थे, और सबसे अची बात लगी, जिए धार्मिक संस्ताओं के जितने हैड है, वो भी पोँचे, तो एक बहुत बड़ा मेसेज पूरी दुनिया में गया, कि जो हमारा उतरा खंड़ है, यह दे भूमी है, कहां है सब लोग, शाम की चैतर एक साथ होनी चाहिए, सब लोग एक साथ बैठना ही नहीं चाहते, पापा, ट्राइ दिस, यह क्या हाल कर दिया है रूम का, बस कल से चाहे, कल से चाहे मेरे रूम में, देवरपान नम्कीन, आपनों को करीब लाए उद्यान और राजस्व विभाद की टीम ने सर्वेश शुरू कर दिया है, जिलादी कारी नानिताल के मताबिक जिले के जिन इलाकों में अभी बिजली आपूर्टी बादित है, वहां पावर कॉर्परेशन का काम लगतार जारी है, हाला कि काफी जगाहों में बिजली आप प्रेड़ गरिये थे और बेक्ती की जान भी गई असमें, और आज हमारे रामनगर एरिया में रामगर एरिया में जहां-जहां भी नुपसान वा है, सारे कर्मचारी हमारे फील्ड पे जा रहे हैं, और एक एसेस्मेंट तक हमें पुरी रिपोर्ट देने कि कितना नुपसा आज हैं, और ठेती में हुआ है, इसमें भी रेस्टोर्ट खर गी है और जिनन जगाओं पे रेस्परेशन के बाप अबनेंट काम होना है, वहां पे अभी काम चला है, मौत भी काला डूंडी ए चेतर में जहां पे प्रेड के लिए के वज़ए से अगा अगरे बाजून ए क्रिशी उत्पादन मंदी समीती जस्पुर में किसानों खाद्यान आर्थियों एवं राइस्मिल एस्सोसियेशन पदाधिकारी मंदी समीती अध्यक्ष की नेत्रत्व में बैठक का आयोजन किया गया इस दौरान मंदी सचीव शलील एहमर ने आर्ची ओ ये मंदी समीती की दुकानों पर क्रशी उपज खरीद लेवा किसानों से अपनी क्रशी उपज मंदी समीती प्रांगण में लाने का अनुरूप किया संभाद दाता दीपक चोहान की रिपोर्ट मान्य अध्यर्स मंदी समीती जस्पूर गुआरा आजए इस किया गया था कि जस्पूर मंदी समीती को इस्थापित किया जए उस उत्तिरिस्ति को लेके किसान और राइसमिलर से की सेंट कुमिटिंग हमने यहां आवित की ती जिसमें सहमेती बनी है कि एक जून से यहां से जो आड़तियां है वो अपनी दुगाने इस्थापित करेंगे और एक जून से जो है किसानों की उपस की खरीदी जाए और इसके अलावा राइसमिलर एस्पूर और पचार की एस्पूर दौरा यह भी किया गया है कि किसान को दस्पूर मंदी से अधिक मुनाफ़ दिया जाए रेट दिया जाए और इसका हम परशार परशार गाउं गाउं करेंगे कि किसान अपनी उपज मंदी से मिती जस्तुर में लाए है और इसका जो हमारा इंकम होगी हमारी मंदी टेक्स वगरा उसका डपलमेंट जो है हमारी जस्तुर छित्र को ही लगए लिंक रोडे गाउं की सड़के पंड आपका हैंड पम वगरा इस थापिक्त हैं जिससे जो ही जस्तुर का विकास है रामनगर में कॉबिट टाइगर रिजर्व के प्रवेश दिया जाएगा उन्होंने बताया कि शासना देश के क्रम में कॉबिट टाइगर रिजर्व के समस्त परियतक जनों है बारा साल तक के बच्चों का प्रवेश निशुल्ख होगा संबाद दाता के लाश सोयाल की रिपोट्ट यह माननिय मुख्यमंत्री जी दुआरा घोसना की गई थी कि बारा साल तक के बच्चों को टाइगर रिजर्व नैशनल पार्क चिडियागार नेचर पार इनमें निशुल्ख परवेश की अनुमती दी थी तो उस सम्मन्द में शासना देश जारी हुआ था और हमने भी देश अपने अधिनस्त कारियालों को जारी किया है कि बारा साल तक के बच्चों को टाइगर रिजर्व में निशुल्ख के परवेश किया थी 12 जून को इनर्वील क्लब ऑफ हल्दवानी हरी कृष्णा फाउंडेशन बालोत्रा राजिस्थान के चेयर्मेन EMP AF और अमेरिका के अमबैसडर कंदब सोनी के सयोग से व्रद्द निशुल्ख प्रतिम हाथ प्रत्यारों पर शिवर्का क्वीन्स पब्लिक स्कूल में 12,000 रुपे है और इस हाथ को लगाने के बाद व्यक्ति समस्त दैनिक कारिये जैसे खेल कूद, साइगल चलाना, महनत मजदूरी और भी बहुत से काम आसानी से कर सकता है समवाद दता दीपक अधिकारी की रिपोर्ट मैं दीपातिवारी अत्यक्स इनर्विल क्लब अफ हल्दवानी हम लोग हरी कृष्णा फांडेशन जिसके की ओनर जो है कंदर्प सोनी जी है उनके साथ मिलकर एक निशुन की कृटी महाथ पत्यारोपन शिविर का आयोजन कर रहे हैं 12 जून 2022 को क्वीन्स पब्लिक स्कूल हल्दवानी में मैं जेट पीसी मधूर अकरवाल इनर्विल क्लब अफ हल्दवानी ये शिविर जो है श्री कंदर्प सोनी हरी किष्ण फांडेशन बलोत्रा की तरफ से आयोजित हो रहा है जो हमारे इनर्विल क्लब अफ हल्दवानी के सहयोग से चलेगा ये एक दिन का शिविर है 12 जून 2022 ये कुइन्स पब्लिक स्कूल में लगाया जाएगा इसे खात की किमत 16,000 रुपय है जो हमारे, ये ऑजाएगा जाएगा एक रहाएगा जाएगा जब से अावरा है 25 माई को आयजित होने वाली दिल एड की प्रवेश परिक्षा के मद्दे नजर आज उत्राखन विद्धाले शिक्षा परिशद बोर्ड की सचिर नीता तिवारी ने समस्नोडल अधिकारी वा केंदर व्यवस्थापकों से के साथ बैचक की इस दोरान उन्होंने बताया कि दिल एड की प्रवेश परिक्षा 151 परिक्षा के इंदरों पर होगी जिसमें 33,342 परिक्षार्पियों ने पंजिकरन किया है समवादाता केलास सोयाल की रिपोर्ट इसमें हमारे उन्टिस परिक्षा चाहरों के नूडल अधिकारी और नूडल के इंदरों परिक्षा परिक्षा है परिक्षा कर संपन्द कराएंगे और परिक्षा समवनी सभी महत्पूर्ण है देश यहां पे हैं लगबग 34,000 परिक्षा पंजिकर्ट हुए है और सामेल होने के संक्या तो उससी दिन पतल लगे अल्मोडा के राज के उच्चतर माध्यमिक विद्याले के छात्रों से यौन उठपीरन के आरूपी शिक्षक एक्षपार कुमार गंगवार को पुलिस ने गिरफतार कर उसके खिलाफ फॉक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्श किया है वरिष्ट पुलिस अधिक्षक प्रदीक कुमार राय ने आरूपी को ग्रिफतार करने वाली टीम को धाई हजार का नगत इनाम की गोशना की समबादाता हेमत सिंग महरा की रिकोर्ट आज के लिए पस इतना ही उत्राखन की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहें सुरागिलान नियूज